भाई हर हर महादेव सभी लोगों को, तो जय श्री राम। तो भाई सभी लोगों का स्वागत है, सारे बच्चे जुड़ जाएंगे मेरे साथ। आज हम लोग बात करने वाले हैं, आज के आपको बता देख लिया होगा आपने थंबनेल हमारा जो है, ठीक है, जिसमें आप बात करने वाले हैं बच्चों आप लोगों के साथ पूरे evs के जो आपके ऑनलाइन वाले प्रश्न हैं आप लोगों के, ठीक है, यानी कि जो आपके पेपर एग्जाम में आए हैं उनको भी, और जो आपके आ सकते हैं उनको भी आपके साथ। बस अब क्या होगा बेटा, प्रैक्टिस सेट होगा। अभी आपने इससे पहले देखा होगा कि सीडीपी के अंदर आप लोगों को ताबड़तोड़ तरीके से प्रैक्टिस के क्वेश्चन मिले होंगे, ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे अब evs के अंदर, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो भाई आप लोगों को पता ही है कि ये आप लोगों के लिए कल बहुत ही बेहतरीन यार, मतलब evs की पेडागोजी खत्म, पेडागोजी के बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो आपको evs के साथ साथ में बाकी अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन भी आप लोगों को यहाँ पे कवर होंगे, वो हम लोग करने वाले हैं आपके कल की ही इस क्लास में। तो कल बेटा ध्यान रखना 12 बजे, यानी 12 नवंबर 12 बजे जुड़ना नहीं भूलना है आप लोगों को। कल ये बहुत ही स्पेशल क्लास होने वाली है आप लोगों के साथ। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम सीधे अपने क्वेश्चन पर, आज के पहले क्वेश्चन पर सीधे आएंगे, ठीक है भाई। सीधा क्वेश्चन होगा। अच्छा आपको याद होगा कल हम जो क्वेश्चन कर रहे थे बेटा, कल हमारा ये क्वेश्चन रह गया था, दो क्वेश्चन हमारे कल रह गए थे कल वाले सेट में। तो आज हम लोग उन क्वेश्चन को खत्म करके सीधे अपने सेट पर आएंगे आपके आज के आने वाले टेस्ट में, ठीक है। तो भाई रंजीत जुड़ चुके हैं मेरे साथ यहाँ पर, ठीक है। रंजीत है सर, मैथ की पेडागोजी भी होगी बट टेंशन मत लो, ठीक है। प्रियंका, सोनाली पांडे, सभी का भी स्वागत है। यहाँ पे सर पहला क्वेश्चन आता है कि एक अध्यापक कक्षा में रेड डेटा बुक का उपयोग कर रहा है तो वो क्या पढ़ रहा होगा। अगर रेड डेटा बुक की अगर बात करते हैं दोस्तों हम लोग, है ना, तो इस पर हमारा क्वेश्चन कई बार आया है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के ले लिया है। यहाँ पर सर प्राथमिक उपभोक्ता की बात हो रही है क्या, या फिर प्रकाश संश्लेषण की विधि की बात होती है, या फिर विलुप्त होती हुई प्रजातियों के बारे में बात हो रही है, या फिर वन पारितंत्र की यानी कि फॉरेस्ट इकोसिस्टम की बात हो रही है दोस्तों। तो जब भी हम बात करते हैं यहाँ पर ऐसे पॉइंट पर, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा रेड डेटा बुक का संबंध जो है किससे है, जो आपकी प्रजाति विलुप्त हो रही है। जैसे आपने देखा होगा कि डायनासोर जो आज नहीं देखने को मिलते हैं, वो पहले आपने देखा होगा जो है होते थे। तो उनको जितने भी आपके ऐसे प्रजाति, ऐसे पक्षी, ऐसे जीव जंतु जो विलुप्त हो रहे हैं, उनको क्या किया जाता है, रेड डेटा बुक के माध्यम से हम लोग पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा बेटा आपका, third is the right answer. क्या लगाया है, थर्ड लगाया ना भाई। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इसका ये दे दिया प्रॉपर हमने एक्सप्लेनेशन कि भाई रेड डेटा बुक जो होती है वो विलुप्त प्रजातियों का वर्णन करती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 30 ये रहा आपका, ठीक है। 30 क्वेश्चन ये था सर आपका कि अध्यापक का लक्ष्य होना चाहिए कि छात्र किसके आधार पर ही किसी बात को सत्य और असत्य होने की बात माने। ये आपकी कल का लास्ट क्लास मैंने आपको होमवर्क दिए थे बेटा दो क्वेश्चन, याद होगा आप लोगों को कि कल मैंने दो क्वेश्चन होमवर्क दिए थे, बहुत से बच्चों ने उसकी प्रैक्टिस में उन्होंने कमेंट किया है मेरे को इस वीडियो पर, लास्ट कल की वीडियो पर कि सर इसका आंसर ए है या बी है या डी है, और बहुत से बच्चों ने कमेंट नहीं किया यार।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न।
तो जब हम आपको होमवर्क देते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है हमारी यार कि आप हमें बता दिया करो बेटा कि हाँ इसका आंसर क्या है। अच्छा लगता है जब बच्चे उस पर कमेंट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा बेटा आपका? तर्क होगा, निरीक्षण भी होगा और विश्लेषण भी होगा। तो ऑप्शन जो डी है ऑल ऑफ the above क्या बन जाएगा ये आपका राइट आंसर बन जाएगा। वेरी गुड, क्या बात है, प्रियंका का डी आ गया है, ठीक है। तो D is the right answer दोस्तों आपका, यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों ध्यान रखिएगा, इससे बाहर जो आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, इससे बाहर पेपर नहीं आएगा, ये ध्यान रखिएगा। जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है सारे क्वेश्चन आपको यहीं से मिलेंगे, यानी कि 30 में से 30 नंबर लाने का जो हमारा आपसे प्रॉमिस है दोस्तों वो पूरा करके रहेंगे। और इसी यूट्यूब के माध्यम से आपको पूरी तैयारी मिलेगी, ध्यान रखना। अगर किसी बच्चे को मेगा सेल के बारे में पता नहीं है तो ध्यान रखिएगा, आप लोग इसका फायदा उठा सकते हो। सिलेक्शन किट है आपकी केवल मात्र 1499 में, और ctet का जो सिलेक्शन बैच है वो है मात्र आपका जो है 999 में। आज लास्ट डेट है इसकी, आप इसको ले सकते हो, ध्यान रखिएगा। Y one eight four code use कर लीजिएगा आप लोग इसके लिए। आज का पहला सवाल आपकी आज के प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए जो हम आज बात करने वाले हैं, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, पहला क्वेश्चन आता है कि आमाशय के आंतरिक स्तर पर द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करता है या क्या टास्क रहता है आपका। हम जानते हैं कि भाई आमाशय के अंदर हमारा जो वो आपका पदार्थ स्रावित होता है उसमें जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, ठीक है, वो आंतरिक स्तर को मजबूती प्रदान करता है या फिर माध्यम को अम्लीय बनाकर पाचक रसों की क्रिया में सहायक होता है, या फिर आमाशय में उपस्थित सूक्ष्म जीवों के कार्यकलापों को बाधित करता है, या फिर अन्य अम्लीय स्रावों को आमाशय में पहुंचने से रोकता है। ये यहाँ पर प्रश्न दोस्तों आप लोगों के लिए, क्या इसका राइट आंसर होगा देखते हैं। हर क्वेश्चन के लिए बेटा आप लोगों को ध्यान रखना, मैं आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा 30 सेकंड का टाइम देने को आपको दूंगा, ठीक है। बाकी सर आपको बता दूं कि क्वेश्चन हमारे पास बहुत हैं, टाइम कम है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको पूरे 30 क्वेश्चन आपको करा दिए जाएं, जिससे कि आपकी इस यूट्यूब के माध्यम से आप लोगों को लगता है कि यार हाँ हम यहाँ कमजोर हैं, वो कमजोर, कमजोरी दूर होगी। प्लस जो क्वेश्चंस आप लोगों को लग रहा है कि नए क्वेश्चन और भी मिल रहे हैं आप लोगों को, हमारे जो प्रीवियस ईयर के पेपर के क्वेश्चंस हैं वो भी मिलेंगे और आपको कुछ नए क्वेश्चन मिलेंगे, इससे बाहर कुछ नहीं होगा, ये बस हमारा प्रॉमिस रहेगा। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास आंसर बी आ गया, ऐसा बी होगा, क्या बात है दोस्तों, B is the right answer है, बिल्कुल सही कहा। यानी कि सर माध्यम को क्या करता है, ये एसिडिक बनाते हैं, अम्लीय बनाएगा, और अम्लीय बनाने के बाद पाचक रसों की क्रिया में क्या करता है, सहायक करता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आमाशय की भित्ति में उपस्थित जो जठर ग्रंथियां होती हैं वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो HCl है उसमें उत्पन्न होता है, और ये अम्लीय एसिडिक माध्यम तैयार करके पेप्सिन एंजाइम की क्रिया में सहायक होता है। ध्यान रखिएगा किसमें, पेप्सिन एंजाइम की क्रिया में सहायक होता है, जो यह भोजन को क्या करता है, सड़ने से रोकता है, और भोजन के साथ आए जीवाणुओं को भी क्या करता है, नष्ट कर देता है। ये इसका टास्क था, ठीक है। ये था हमारा पहला क्वेश्चन आज की क्लास का। दूसरा क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका ये रहा। दूसरा क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा देखते हैं यहाँ पर। सर पीडीएफ नहीं मिल रहा है, ओहो हो हो भाई देखो ध्यान रखिएगा, मैं आपको आज दूंगा पीडीएफ टेलीग्राम के अंदर, ठीक है। मैंने कहा भी था यार मुझे थोड़ा व्हाट्सएप मैसेज कर दिया करो, क्योंकि मेरे टेलीग्राम थोड़ी दिक्कत आ गई थी, वो आपका अनइंस्टॉल हो गया था, इसलिए मैं नहीं डाल पाया हूँ। आज उसे मैं सही कर लूँगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर वर्षा ऋतु में नम ब्रेड सड़ने लगती हैं क्योंकि, यानी कि बारिश में देखोगे तो जो नम ब्रेड होती है वो क्या होती है, सड़ने लगती है। तो ऐसा क्यों होता है? कवक ब्रेड के ऊपर पाचक रस को क्या करता है, स्राव करते हैं, या फिर कवकों की वृद्धि के लिए वर्षा ऋतु बहुत अच्छी जो परिस्थितियां हैं वो उत्पन्न करती हैं, या फिर कवक नम और उष्ण उत्पादन कवकों की उपस्थिति के लिए उपयुक्त है, या कवकों के बीजाणु हवा में उपस्थित होते हैं। भाई हम जानते हैं कि फंगाई होते हैं कवक आपके, है ना, सूक्ष्म जीव होते हैं जो ब्रेड पर देखा होगा आपने कई बार, आप ब्रेड खाते हो और वो ब्रेड काफ़ी टाइम तक रखी रहे तो उस पर फफूंदी लग जाती है, हम जानते हैं सर, है ना, देखा भी है हमने। तो दोस्तों यहाँ पर अगर बारिश ऋतु है तो भाई वहाँ पर नम हो जाता है, बारिश में नम होगा तो नमी होगी तो उससे ब्रेड सड़ती है, क्यों, यहाँ पे ये पूछा गया है। तो दोस्तों मेरे पास आंसर आना शुरू हो गया है सर, सेकंड का आंसर बी होगा या फिर सी बनेगा। दोस्तों बहुत से बच्चों यहाँ पे आंसर मेरे को बी दे रहे हैं, ठीक है, और आपका यहाँ पे आंसर क्या बनेगा बेटा, आपका पहला बनेगा। ये ऑप्शन बिल्कुल आपका सही है, ठीक है, कि अनुकूल परिस्थितियां, लेकिन यहाँ पर बेड के ऊपर पाचक रसों का क्या होता है, स्राव होता है कवकों का। तो देखो नमी से जीवाणु क्या होते हैं, कीटाणु पनपते हैं, वर्षा में नमी बढ़ जाती है और फफूंदी के पनपते हैं, और इनके उत्सर्जनकारी स्रावों से क्या होता है, जो ब्रेड होती है वो खाद्य पदार्थ क्या होता है, सड़ने लगता है। इसलिए जो है क्या होते हैं, यहाँ पर हम लोग निर्जलीकरण नामक जो है परीक्षण की क्रियाविधि करते हैं, डिहाइड्रेशन, ये रहा आपका, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े, चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा, साबुन की टिकिया पानी में डूब जाती है लेकिन साबुनदानी पानी पर तैरती रहती है, देखा होगा आप लोगों ने। ऐसा क्यों होता है यार? हमने दो हमने आप लोगों को एक वाटर का टॉपिक पढ़ाया था, उसमें बताया था कि मैंने आपको बहुत सी चीज़ें क्या होती हैं पानी में डूब जाती हैं और बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो पानी में तैरती रहती हैं। ऐसा क्यों होता है, क्या रीज़न इसका पीछे, सबसे पहले ये जानेंगे हम लोग, ठीक है दोस्तों। तो देखो सबसे बड़ा रीज़न होता है कि भाई पानी की डेंसिटी, ठीक है, पानी का घनत्व और जो कोई वस्तु है उस वस्तु का घनत्व, अगर वस्तु का घनत्व जो भी है, साबुन की टिकिया है उसका घनत्व अगर पानी से ज़्यादा हुआ तो वस्तु क्या होगी, पानी में डूब जाएगी। और अगर किसी वस्तु का घनत्व पानी से कम है तो वस्तु क्या होती है, पानी पर तैरती रहती है। हमने देखा था डेड सी के बारे में पढ़ा था, मृत सागर के बारे में पढ़ा था, आपको बताया था मैंने, ठीक है। जो डेड सी है उसके बारे में भी बताया था मैंने आप लोगों को कि वहाँ पर क्या होता है, नमक मिलाने से, पानी के अंदर अगर नमक मिला दिया जाता है तो पानी की जो डेंसिटी है वो क्या होती है, बढ़ जाती है। और उसके बढ़ने से क्या होता है, जो वस्तु उसके ऊपर होती है वो उस पर तैरने लगती है। इस यही रीजन था कि मृत सागर में कोई डूबता नहीं है, जिसको तैरना भी नहीं आता वो भी बड़ी आसानी से वहां पर तैरता है, आराम से अखबार पढ़ता है, न्यूज़ पढ़ रहा है या सो रहा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, डूबेगा ही नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या बन जाएगा, साबुन की टिकिया का घनत्व पानी के घनत्व से क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है। क्या इसीलिए साबुन की टिकिया डूब जाती है? तो यार बिल्कुल डूब जाएगी, ज्यादा होता है। साबुन की टिकिया अपेक्षाकृत साबुनदानी का घनत्व अधिक होता है, ठीक है। या फिर साबुनदानी और पानी का दोनों समान होते हैं, समान में तो होगा ही नहीं ऑप्शन यहाँ पर, ठीक है। साबुन की टिकिया और पानी का समान होगा, मतलब ही नहीं बनता दोस्तों यहाँ पर। तो दोस्तों आपका आंसर क्या बन जाएगा, आपका क्या लगा रहे हो भाई, A is the right answer बन जाएगा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर हमारा जल उत्प्लावन बल की घटना सामने आती है, ठीक है। और लिखा हुआ है कि साबुन की टिकिया घनत्व क्या होता है बेटा, जल के घनत्व से ज्यादा होता है, इसलिए वो क्या होती है बेटा, डूब जाएगी। बात समझ में आ रही है दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखिएगा बेटा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर मैं फिर कहना चाहूंगा आप लोगों से कि ctet के अंदर इस बार आपके माँ बाप के सपनों को पूरा करना है, ठीक है। और उसके लिए भाई हमने तो कसम खा रखी है और कस ली है पूरी कमर भी कि भाई कुछ भी हो जाए, हमें कितनी मेहनत करनी पड़े, लेकिन हम आप लोगों का इस बार ctet में सिलेक्शन दिला के रहेंगे, वो भी अच्छे मार्क्स के साथ। भले ही हमें रैपिड फायर चलाना पड़े, भाई हमें सी पेडागोजी क्लास अलग चलानी पड़े। कल आप लोगों के लिए बेटा क्यों आ रही है, हम लोग क्यों कल पाँच घंटे की लगातार जो है बारह बजे क्लास लेके आ रहे हैं आप लोगों के लिए। देखा है ना कल आपने, पूरी evs की पेडागोजी खत्म यार, टेंशन खत्म। एक क्लास पढ़ लेना, बाकी बात कुछ मत करना आप लोग, ठीक है भाई दोस्तों। जल्दी आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, आपका ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपका कहता है सर कि यदि मच्छर सुबह और शाम को काटता है तथा चेहरे पर हल्के गुलाबी रंग के चिन्ह उभर आते हैं तो वो बीमारी कौन सी हो सकती है? बताइए दोस्तों क्या आंसर बनेगा। भाई किसी को लाइक नहीं करना मत करिएगा यार, शेयर करना मत करिएगा, बस यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अपना फोकस क्लास पर रखिएगा, ठीक है। बस हम ये चाहते हैं कि एक भी क्वेश्चन आप लोगों का गलत नहीं होना चाहिए। लेकिन दोस्तों जो बच्चे कमेंट नहीं कर रहे हैं यार, फिर मैं कहना चाहूंगा कि यहाँ पर अभी बारह सौ बच्चे कमेंट कर रहे हैं यार, सारे बच्चे कमेंट करो भाई साहब, मैं बारह सौ बच्चों के लिए ताली बनाना चाहूंगा जो बच्चे बारह सौ बच्चे हैं जो कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या है, चिकनगुनिया होगा या मलेरिया होगा, डेंगू होगा या हेपेटाइटिस होगा। तो यहाँ पर देखते हैं कि भाई यदि एक मच्छर जो है वो काट रहा है और गुलाबी रंग के क्या है, चिन्ह है, तो दोस्तों आंसर क्या बनेगा आपका, यहाँ पर डेंगू के लक्षण देखने को मिलते हैं आप लोगों को, ठीक है। आ, प्रभा हैंडसम जी हस्बैंड क्या कह रहे हो अपने बच्चों पर, समझ नहीं पाया क्या कहा प्रभा आपने, थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आंसर क्या बेटा आपका थर्ड बन जाएगा, ठीक है। डेंगू क्या रखिएगा आपका, डेंगू क्या बन जाएगा आपका आंसर बन जाएगा। तो एडिस मच्छर जो होता है बेटा उसके काटने से डेंगू होता है। दूसरा डेंगू में आप देखोगे यहाँ पर तो ये सारे पॉइंट मिल जाएंगे। साथ ही जो निंद्रा रोग होता है या स्लीपिंग आपका सिकनेस होती है उसमें मक्खियों के कारण होता है। मलेरिया जो होता है वो आपको मादा एनाफिलिस के कारण काटने से होता है, ठीक है। और आपको जो फाइलेरियस रोग होता है वो आपके कर्मियों के काटने से होता है। तो ये कई सारे रोग मानवों के अलग अलग हैं, मैंने बता दिए आप लोगों को। इस पर एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगा मैं कि कौन से आ, किसके काटने से कौन सा रोग होता है, उसका रीज़न बैक्टीरिया है या उसका जो है रीज़न आपका वायरस है। एक वीडियो मैं इसकी बना दूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अंतरिक्ष यात्री चांद चांद की साथ सतह पर, या साथ में सतह होगा, सतह पर जाते समय विशेष प्रकार के वस्त्र पहनते हैं, क्योंकि ऐसा क्यों होता है भाई बताइए। चांद पर जाओगे, देखा होगा आपने यहाँ पे चंद्र ग्रहण पड़ा था, है ना, तो आखिर क्या चांद का जो वायुमंडल दाब का अभाव है वहां पर, या वहां वायुमंडल नहीं है, या वहां पर मौसम नहीं है, या फिर चांद पर गड्ढे होते हैं, आखिर ऐसा क्यों होता है? देखा होगा आप लोगों ने कि चांद पर लोग जाते हैं तो अलग तरीके के वस्त्र होते हैं उनके पहनने वाले, तो उसका रीजन पूछा है यहाँ पर क्या बनेगा। दोस्तों मेरा सपना आप लोगों के सपने से जुड़ा हुआ है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यार हम हर हर बच्चे को कसम है इस बात की कि वो अपने माँ बाप के सपने को पूरा करे यार, ठीक है। और हमारे माँ बाप का बेटा एक ही सपना होता है कि इसकी औलाद, ठीक है, उसका बच्चा, उसका लड़का, उसका लड़की बस अपनी कैरियर को बना ले, अपने लाइफ में सेट हो जाए, उससे बड़ी खुशी उसे नहीं मिलती है। और बेटा उसके लिए अगर आप गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं तो उसकी पहली सीढ़ी है आपका CTET. CTET आपकी पहली सीढ़ी है, उस सीढ़ी को हम लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं। बताइए दोस्तों आंसर क्या बनेगा फिफ्थ का? बेटा आंसर बच्चे ए लगा रहे हैं कि सर यहाँ पर वायुमंडल दाब का अभाव होता है, तो भाई ऑप्शन जो है ए क्या बन जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा, ये रहा। हाँ बिल्कुल सही कहा, यहाँ पर कुछ ऐसे भी हैं सर यहाँ पर जिनकी शादी हो चुकी है, अब शादी होने के बाद पता है पांच लोगों के सपने हो जाते हैं, शादी नहीं होती है तब तक दो लोगों के सपने होते हैं, दो पेरेंट्स माँ बाप होते हैं। शादी हो जाने के बाद ठीक है, अगर लड़का है या लड़की है कोई भी है, तो भाई अपने माँ बाप तो हैं ही, है ना। अब भाई साहब इसमें कौन ऐड हो गए, दूसरे माँ बाप भी ऐड हो गए, है ना, सास ससुर भी ऐड हो गए। तीसरा एक और बंदा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी लाइफ में है वो आपका हस्बैंड है ना, ये भी ऐड हो गया भाई साहब। इसके भी सपने, इसके भी सपने और इसके भी सपने। शादी के बाद जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, है ना। तो मुझे पता है कि सारे लोग पूरा करेंगे सपनों को और हम उनके साथ हैं यार, ध्यान रखिएगा। आशीष सर और मैं उनके साथ इस तरीके से हैं कि आपको किसी भी जगह पर हमारी जरूरत पड़ती है, हम आपके साथ हैं। कंटेंट वाइज पढ़ाने के मैटर में आप देखोगे ना, आपको कितनी मेहनत कर रहे हैं हम लोग आप लोगों के लिए कि यार आप लोगों का किसी तरीके से इस बार कोई क्वेश्चन छूटे ना भाई। भले ही उसके लिए हम छः बजे सो लेके आ रहे हैं, एक हमने पौने छः बजे और शुरू कर दिया, आपने देखा होगा रैपिड फायर कल, जहां पर हमने तीस क्वेश्चन पूरे कराए आप लोगों के लिए, ठीक है, मात्र दस मिनट के अंदर।
ठीक है दोस्तों, तो बस यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उस कमरे में नहीं सोना चाहिए जिसमें जलते और सुलगते हुए कोयले की आग हो, क्योंकि ऐसा अगर करते हो आप, सुलगते हुए या जलते हुए कोयले की आग है और उस कमरे में सो रहे हैं, तो किस तरह की प्रॉब्लम आपकी यहाँ पर हो सकती है, बताइए फटाफट से दोस्तों क्या आंसर बनेगा। ठीक है, यहां बताइए आंसर क्या बनेगा। जलते कोयले से आग लगने का खतरा होता है, या फिर अपूर्ण दहन से विषैली गैस जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो बन, गैस बनती है, या फिर जलते कोयले से धुएं से सांस लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है, या सुलगता कोयला तापमान को बढ़ाकर गर्मी उत्पन्न करता है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो बच्चे ऐसे रहे हैं हमारे जो रेगुलर क्लास जिन्होंने ली है, उन्होंने हमारे टॉपर हैं यहाँ पर, उनको इसका आंसर पता होगा, वो इसका आंसर बिल्कुल दे देंगे यहाँ पर मेरे को। सर सिक्स का बी आ रहा है, आरती, अनीता का, वैशाली का, क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, वेल डन, बहुत बढ़िया यार, बिल्कुल सही आंसर बनेगा बेटा आपका यहाँ पर कि अपूर्ण दहन से क्या होता है, विषैली जो गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड वो निकलती है, जिससे हमारी सांस दम घुटने लगता है, जिसे दम घोटू गैस भी बोल देते हैं, उससे हमारी मौत भी हो सकती है दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा, सेकंड बनेगा। और ये इसका क्या है यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। दम घोटू धुएं से कार्बन मोनोऑक्साइड में क्या होती है, मिश्रित होती है, तो वो खतरनाक होती है दोस्तों। ठीक है, क्लियर पॉइंट यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। आनुवांशिक दृष्टि से बाघों की संख्या कम होना चिंता का विषय है, क्योंकि टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट हमने शुरू किया, कब किया ये बताएंगे मुझे कमेंट करके आप। दूसरा, टाइगर प्रोजेक्ट के लिए सबसे पहले जिम कॉर्बेट पार्क जो है आपका पता होगा आपको, ठीक है, जिम कॉर्बेट पार्क को जो है सबसे पहले वहां पर योजना स्टार्ट की गई। लेकिन सर पॉइंट ये पूछा गया है कि अगर मान लो टाइगर आनुवंशिक रूप से क्या हो रहे हैं, कम होते जा रहे हैं या विलुप्त होते जाएं, ठीक है, तो उससे इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगा? क्या जैव विविधता में कमी आएगी, क्या शाकाहारी पशुओं की संख्या में वृद्धि होगी, क्या खाद्य श्रृंखला में अवरोध उत्पन्न होगा, या फिर पर्यावरण कैसा होगा, असंतुलन हो जाएगा? क्या आंसर बन जाएगा दोस्तों आपका यहाँ पर, बताइए फटाफट से, देखते हैं बच्चे क्या आंसर लगाते हैं। तो सर मेरे पास सेवन का डी आंसर आ रहा है, नहीं क्वेश्चन नंबर सेवन में डी, अच्छा यहाँ पे पहुंच गया डी। यहाँ दिया है सुरभि ने, सर मेरी फर्स्ट क्लास है, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, thanks. सोनाली पांडे जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो भी नए बच्चे हैं भाई, आप इस चैनल को अगर अच्छा लगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप क्लासेस मिलती रहेंगी। तो भाई सेवन्थ का जो है बच्चे फोर्थ में ही जा रहे हैं, लेकिन सुनील सिंह का आंसर आ गया है पहला कि सर जैव विविधता में कमी आती है। बिल्कुल सही बोला सर आपने, ठीक है, जैव विविधता में कमी आएगी, ये बिल्कुल सही है। क्योंकि सर आप देखिए ना, जब आपके भाई आपको बताया कि जो टाइगर है, जो आपका क्या नाम है बाघ टाइगर है, वो क्या करता है, वो मांस खाता है, जंगल में रहता है, जीव जंतुओं को खाता है। अगर उनको खाने वाला कोई नहीं होगा तो डेफिनेटली क्या होगा सर आपका जो है यहाँ पर आप देखोगे, ठीक है, तो शाकाहारी जो जीव हैं उन्हें उनका वो बढ़ ज़्यादा बढ़ जाएंगे, ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो दिक्कत होगी, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर क्या बनेगा आपका ऑप्शन फर्स्ट बन जाएगा। तो बाघों की विलुप्तता से क्या होता है, जैव विविधता को खतरा ज़्यादा है, ठीक है। बाघ शाकाहारी जीवों का क्या करते हैं, आहार करता होते हैं, ठीक है, और शाकाहारी साग सब्जियां फलों के आहारी होते हैं सर। अब जब वो ज़्यादा रहेंगे तो फिर कैसे क्या दिक्कत हो जाएगी, यानी कि यहाँ पर बहुत सी चीज़ें क्या होंगा, दिक्कत होगी फिर आपकी। तो ऑप्शन क्या बनेगा बेटा आपका, ए बन जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो बच्चे 1973 आंसर दे रहे हैं कि सर 1973 में शुरू हुआ था, वो आंसर बिल्कुल सही है आपका दोस्तों, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे सवाल आता है आपका ये रहा, श्वेता प्रभा का भी पहला क्लास है, बहुत बढ़िया दोस्तों। यार आप लोग सारे बच्चे आया करो उस टाइम से, एक बजे डेली क्लास स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, वन पी एम पर डेली आना है आप लोगों को। जानवरों के शरीर से निकला पसीना और उनके द्वारा शरीर के चाटने की प्रक्रिया उनके शरीर को ठंडक देती है। देखो आपको बहुत से जानवर क्या होते हैं, अपनी जीभ से ही अपने बच्चों को या एक दूसरे को चाटते हैं, है ना। तो चाटते समय जो नीलने वाले लार होते हैं वो प्रकृति में ठंडी होती है, या पसीना और लार बाष्पीकरण से उनके शरीर को ठंडा रखता है, या फिर जानवरों के पसीनों में एक प्रकार के ठंडे कण होते हैं, या फिर दोस्तों चाटने से शरीर का तापमान क्या होता है, कम होता है। तो यहाँ पर क्या आंसर बन जाएगा ये बताना दोस्तों आप लोगों को। ऑप्शन ए सही बनेगा, बी बनेगा या सी बनेगा। तो दोस्तों यहाँ पे एट्थ का आंसर मेरे पास आना शुरू भी हो गया है और वो है आंसर बी। कह रहे हैं बच्चे सर पसीना और लार की वाष्पीकरण से क्या होता है, उनके शरीर को ठंडा रख, ठंडा रखता है। बिल्कुल सही आंसर है आपका, एकदम B is the right answer. देख सकते हो आप यहाँ पर, ये देखिए पसीना वो लार जो है बाष्पीकरण से क्या होता है, शरीर को ठंडा रखने में जो है मदद पहुंचाता है। और देखा होगा कई सारे आपने, कुत्ते जैसे पशु जो है जीभ निकालने पर शरीर को चाटने लगते हैं और उनको ठंडा वहां पर फील होता है। ठीक है दोस्तों, क्लियर पॉइंट यहां तक? कमल कुमारी जी क्लियर है बेटा? चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइन आता है सर आपका, पनीर के रवे से छाछ को अलग करने के लिए हम मलमल के कपड़े का उपयोग करते हैं। क्यों करते हैं सर ऐसा? देखा होगा पनीर का कपड़ा जो होता है वो जब आप उसे छानते हैं, जब उसे फिल्टर करते हैं आप, तो वहाँ पर कुछ अलग टाइप का कपड़ा यूज़ करते हो आप, तो वहाँ पर ये पनीर को ठोस बनाता है इसलिए ऐसा होता है, या पनीर को अच्छी तरह निचोड़ देता है ऐसा इसलिए करते हैं, या वो व्यर्थ पदार्थ को कपड़े में ही रोक लेता है, या फिर मलमल के कपड़े में छिद्र छलनी का कार्य करते हैं। बताइए दोस्तों, जिन बच्चों ने पनीर बनाया है यहाँ पर उन्हें पता होगा इसका राइट आंसर क्या बन जाएगा दोस्तों।
ठीक है भाई, तो भाई नाइन्थ का मेरे पास आंसर आना शुरू हो गया। कुछ बच्चे बी लगा रहे हैं, कुछ बच्चे डी भी लगा रहे हैं। तो भाई आपका जो बच्चों ने लगाया है डी, बिल्कुल सही आंसर है आपका, ध्यान रखिएगा। और दोस्तों एक तरीके से आपने देखा होगा उसमें से जो पनीर होती है वो तो रुक जाती है, और जो पैसा पानी होता है चलनी तरह क्या करता है, वो छान देता है उसको। तो क्या होता है, उसका जो पनीर का रवा होता है वो रुक जाएगा, बाकी निकल जाएगा सारा पानी पानी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, यहाँ हमारा फोर्थ बन जाएगा। ये देखो ये लिखा हुआ है आपका पूरा। ठीक है, आगे बढ़े। अगला सवाल आपका सर ये रहा क्वेश्चन नंबर टेन। ग्रामीण क्षेत्रों में लकड़ी की छतों पर नमी की जो तह रखी जाती है, देखा होगा, जो नीम होता है वो नीम की टिकिया रख देते हैं, ऐसा भी सवाल देखने को मिलेगा। तो आई ऐसा क्यों किया जाता है? दीमकों को दूर रखने के लिए, या हवा को शुद्ध करने के लिए, या इससे नमी मुक्त होती है, या जानवरों को दूर रखने के लिए। तो आपको पता है कि नीम जो है वो एक कीटनाशक आपका क्या है, पेड़ है। और जब इसकी बात करते हैं सर आपका, तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, ए बनेगा, बी बनेगा या सी बनेगा? देखते हैं, कमला कुमारी बताइए आंसर क्या बनेगा। अंजलि बताइए बेटा, कोई दिक्कत नहीं है यार, देखो बिल्कुल टेंशन होकर आंसर नहीं देना है, बिल्कुल बिल्कुल फ्री होकर आंसर देना है। लेकिन सर यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि भाई 1800 बच्चे ऐसे हैं जो कमेंट करके आंसर दे रहे हैं, एक्टिव है मेरे साथ, और 2300 बच्चा ऐसा है जो अभी भी लाइव बना हुआ है, लेकिन फिर भी कम बच्चे कमेंट कर रहे हैं। कमेंट सारे बच्चे करिए यार आप लोग। तो दोस्तों यहाँ पे पहला आंसर क्या बनेगा भाई आपका, बिल्कुल सही बोला आपने, दीमकों को से दूर रखने के लिए। भाई आपको पता है दीमक लग जाती है, जहां पर नीम की जो तह रखी होगी, लकड़ी रखी होगी, वहां पर उसको नीम की दीमक नहीं लगती है उसको। तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग कि यहाँ पर नीम जो है क्या है, कीटनाशक है, और नीम की पत्तियां जो होती हैं उनका प्रयोग हम लोग खाद्य पदार्थों को सुरक्षित भंडारण और लकड़ी का निर्मित से खासतौर प्रयोग किए जाने की क्या है, पहले से, बहुत पहले से ही परंपरा चली आ रही है। ये हमारे बुजुर्गों के द्वारा चली आ रही है कि भाई किस तरीके से आप अपनी खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या बन जाएगा, बी आंसर बन जाएगा। बी नहीं ए होगा, हाँ ए ही होगा बिल्कुल। अच्छा दोस्तों ध्यान रखिएगा, आगे से क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पर, कैलाश की उम्र जो है सात साल है, ठीक है, और शरीर मोटा है, टीवी देखना उसे बहुत पसंद है, है ना, फुर्ती से कोई काम नहीं कर पाता है, पैरों में दर्द रहता है, जंक फूड उसे बहुत अच्छा लगता है, बर्गर खिला दो, पिज्ज़ा खिला दो, ठीक है, बड़ा मज़ा आता है उसको। वो किस रोग से पीड़ित होगा, बताइए दोस्तों क्या आंसर बनेगा आपका यहाँ पर। अभिनव कुमार, भाई ऐसा नहीं है दोस्त, ठीक है, जो नए बच्चे होते हैं उनका नाम आ जाता है। जगदीश है यहाँ पर, खुशबू है, अवनीता है। अब भाई सबसे ज़्यादा यहाँ पर लड़कियाँ मेहनत कर रही हैं, ठीक है, और यहाँ पर मैं जब नाम लेता हूँ ना, देखो अभी मैं नाम लूँगा ना तो रेशमा, मेनका, राजू, पूनम, है ना, शिवानी, संध्या, मीनाक्षी, नजीम, दीपा, रंजीत, स्वाति। अब बताओ बेटा इसमें से नाम ज़्यादा किसके आए? मतलब मेरे ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि सर आप लड़कियों के नाम ज़्यादा लेते हो, हद है यार। भाई जब लड़कियों के नाम ज़्यादा दिखाएंगे मेरे को, कमेंट है कर रही हैं वो, एक्टिव वो हैं, आप सब लोग आओ तो सर। और फिर देखो सीधी सी बात है यार, आपको अच्छा लगे या बुरा में लगे, लड़कियां इसमें मेहनत कर रही हैं नो डाउट यार। किसी भी फील्ड को उठा के देख लो आप लोग, किसी भी फील्ड को नंबर टॉप पर आज के डेट में हर जगह आपको देखने को मिलेगा, तो भाई नाम तो आएगा ही आएगा। अभी मेरे गांव की बात है, अंडर 19 में, ठीक है, अंडर 19 क्रिकेट टीम में, ठीक है, रमा कुशवाहा नाम की लड़की का सिलेक्शन हुआ है मेरे गांव से, सोचिए जरा, ठीक है, वो भी एक लड़की है। अब मैं रमा का नाम लूँ और उसमें लड़का वहाँ के कहे मेरे गांव के, सर आपने हमारा नाम लिया नहीं लिया, अरे भाई कुछ काम तो करो ऐसे हैं, तो इसमें आपको बुरा नहीं मानना चाहिए, ठीक है। नाम करिए और फिर नाम हम लेंगे आप लोगों का, है ना। कल इंडिया पे बेचारी जो है हार गई, देख रहे हो, सब नाम ले रहे हैं उसका। तो दोस्तों आगे आपका यहाँ पे आंसर क्या बनेगा भाई आपका, मोटापा। ऑप्शन जो है B is the right answer. क्या बनेगा दोस्तों, B is the right answer. ठीक है दोस्तों, मोटापा हो जाएगा, यानी कि भैया ज्यादा खाओगे, हर समय घूमते रहोगे, कार्बोहाइड्रेट ज्यादा लेते रहोगे, एनर्जी आएगी ठीक है, लेकिन क्या हो जाएगा, मोटापा हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट में रोटी, चावल, आलू, ये सबसे अधिक आपको मिलेगा, देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, ये रहा आपका अगला प्रश्न। डॉक्टर जो है अधिकतर रोगियों को हल्का भोजन जैसे इडली हो गया, ढोकला हो गया, दलिया हो गया, खिचड़ी हो गई, ऐसे खाने की सलाह देता है, क्यों, बताइए जरा। अब देखते हैं कितने बच्चे यहां पर इसका सही आंसर देते हैं मेरे को, ठीक है। देखो भाई मैं आप लोगों से कह दूं, यहां पर <coughs> एक एक प्रश्न के लिए आपको 30 सेकंड का टाइम दूंगा बस, उससे ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा। तो भाई यहाँ मेरे पास आंसर बी आ रहा है, बी आ रहा है, बी आ रहा है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर इसे निगलने से आसानी होती है, या इसे खाने से रोगी शीघ्र स्वस्थ हो जाता है, या इसमें प्रयुक्त खाद्य सामग्री जो है भार में हल्की होती है, या ये सुपाच्य होता है, ये डाइजेस्टेबल होता है, आसानी से पच जाता है। क्या रीजन है बताइए दोस्तों यहाँ पर। तो 12 का संतोष कुमार का आंसर मेरे को मिला है डी होगा, और डी में है बिल्कुल सही आंसर। क्या बात है संतोष जी, बहुत बढ़िया। दिव्या का भी आ गया, सुमित झा ने भी आंसर दिया है फोर्थ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपका ये रहा फोर्थ आंसर, आप देख सकते हो इसका पूरा एक्सप्लेनेशन है। आप यहाँ पर देखोगे तो लिखा हुआ है साफ साफ यहाँ पर कि भैया रोगी को ऐसा भोजन दिया जाता है जो आसानी से क्या हो सके, डाइजेस्ट हो सके। ये नहीं है रोटी पेल दो भाई, ठीक है, ऐसी चीज खा लो जो पचे ही नहीं आपको। ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सर्कस में विभिन्न जानवरों को एक करतब दिखाने पर रोक लगाने का कारण क्या है? देखा होगा दोस्तों आपने कि सर्कस में बहुत से जानवर आपके जब खेलते हैं, आपको नाच दिखाते हैं, तो वहां पर अब रोक लगाई गई है। तो उसका रीजन क्या है कि पशुओं के प्रति क्रूरता का को रोकना, या फिर पशुओं की संख्या में लगातार हो रही कमी का रीजन है, या फिर जानवरों में बढ़ती हुई हिंसा, या फिर जानवरों से फैलने वाले नए रोग।
गुड्डी कुमारी कह रही sir you are the best teacher EVS in the world. Guddi ji ऐसा नहीं है, और भी बहुत अच्छे टीचर हैं, बस मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। तो मुझे पता है कि मुझे आपके पापा मम्मी के सपनों को पूरा करना है। आपके हस्बैंड जो आपसे उम्मीद लगा के बैठा है कि यार ठीक है मेरी प्राइवेट जॉब है कोई नहीं, लेकिन मैं अपनी वाइफ को इतना पढ़ाऊंगा कि वो मेरे को मेरे सपनों को पूरा करेगी, ठीक है, क्योंकि उसके पास टाइम है, मेरे पास टाइम नहीं है। ऐसे कई सारे केस घर में लेंगे आप लोगों को कि जहां हस्बैंड के पास टाइम नहीं है, क्योंकि उसे प्राइवेट जॉब करनी है, उसको घर का खर्चा चलाना चलाना है, वो जॉब छोड़ नहीं सकता। लेकिन एक हाउस वाइफ जो घर में बैठ करके अपना घर का भी काम देख रही है और वो पढ़ाई भी कर रही है, क्योंकि उसने बी एड, बी टी सी या डी एल एड किया हुआ है, तो क्यों किया है? क्या उसको वेस्ट करने के लिए? नहीं यार, अब ये मौका है तो कि आप लोगों को CTET क्वालिफाई करके आप उसको साकार कर सकते हो, ठीक है, और उसके सपने को पूरा कर सकते हो। दोस्तों ध्यान रखिएगा, तो उस चीज़ को सोचा करें आप लोग, थिंक करें यार कि हाँ कैसे कैसे ये सब होता है। मैं बताता हूँ आप लोगों को बहुत दिक्कतें आती हैं दोस्तों। जैसे मैं अपनी बात करूँ, मैं नहीं पढ़ सकता इस समय, हाँ पढ़ा सकता हूँ, CTET क्वालिफाई कर सकता हूँ। तो दोस्तों आपको पूरा करना है तो, तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा भाई आपका? ऑप्शन जो है first is the right answer बनेगा। लगाइए फटाफट से, ठीक है। क्या बनेगा बेटा आपका जो है आपका पहला आंसर बनेगा, क्योंकि सब पशुओं के प्रति क्या हो रही है, काफी अच्छी तरह से वहां पे उनको अपने आजीविका के लिए आप यूज नहीं कर सकते। ऐसा ही क्वेश्चन आपको बता दूं मैं आपको, एक क्वेश्चन आया था जो कालबेलिया एक जाति है, कहां पाई जाती है? राजस्थान में, है ना। और ये किसके लिए फेमस है कालबेलिया जाति जो है? सर्प के लिए, सांपों के लिए, ठीक है। उनसे इनको भी उन, यहाँ भी यही चीज आई थी कि भाई क्यों रोक लगा दी गई सांपों को, तो उन्हें बताया गया था कि आप अपनी आजीविका के लिए सर्पों को अपने तरीके से यूज नहीं कर सकते, उन पर क्रूरता नहीं कर सकते। ठीक दोस्तों, तो यहाँ पर भी कालबेलिया से प्रश्न बन जाता है, तो यहाँ पे आंसर बन गया। अगला प्रश्न आपका 14 ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। तो भाई रमा ने बर्मी कंपोस्ट के लिए खोदे गए गड्ढे में केचुए के लिए भोजन डाला, परंतु देखा कि कुछ समय बाद इन गड्ढों में इन गड्ढों में रोक लगाकर जीवन उत्पन्न होने लगे। ठीक है, संभवतः गड्ढों में कौन से पदार्थ डाले होंगे? चाय छानने के बाद बची पत्तियां डाली होंगी, या खेत व बगीचे की खरपतवार डाली होगी, या फल एवं सब्जियों के अपशिष्ट डाले होंगे, या नमक, अचार, तेल और सिरका डाला होगा। क्या आंसर बनेगा भाई बताइए फटाफट से। यहाँ पे आंसर ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा। दोस्तों मैं फिर कह रहा हूं कोई लाइक मत करो, कोई शेयर मत करो, लेकिन कमेंट करते रहो यहाँ पर मेरे साथ। अभी भी 2000 बच्चा मेरे को कमेंट कर रहा है, ठीक है। ये बच्चा वो नहीं है जो शांत बैठा हुआ है, ये बच्चा वो है जो एक्टिव होगा, और जो बच्चा एक्टिव होगा वो सिलेक्शन लेकर रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो be active and do comments, ठीक है। हर क्वेश्चन में कमेंट करिए यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या बन जाएगा? Fourth is the right answer. क्या बात है, सुनीता ने आंसर दिया है फोर्थ, बहुत बढ़िया बेटा सुनीता, ठीक है। ये रहा fourth is the right answer आपका, यहाँ पर देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे देखो आप रोगाणुनाशक के तौर पर नमक, अचार, तेल और सिरका डाला जाता है, ठीक है, ताकि गड्ढों में वर्मी कंपोस्ट बनाने हेतु केंचुओं को निरापद मात्रा में क्या मिलता रहे, भोजन मिलता रहे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा बेटा आपका आंसर फोर्थ बन जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है फिफ्टीन, और फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कहता है भाई आपके लिए, खेतों में बीज होने से पहले पिताजी ने बीजों को पानी में भिगो दिया, ऐसा करके वो क्या करना चाहते हैं। देखा होगा किसान के जो घर होते हैं, खेतों में हम पहले बीजों को भिगो देते हैं, है ना। भिगोने से क्या हो रहा है, क्या हल्के और भारी बीजों को अलग करना चाहते हैं क्या पिताजी आपके, हैं, या फिर स्वस्थ और क्षतिग्रस्त बीजों की पहचान करना चाहते हैं, या फिर उत्तम बीजों का चयन करना चाहते हैं, या फिर भीगे हुए बीज जल्दी अंकुरित होते हैं, ऐसा इसलिए वो कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं भाई ऐसा वो आखिर, बताइए फटाफट से जल्दी। सर कल मैथन क्लास कब से चलेगा? बेटा बारह बजे शुरू हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। ई पेडागोजी एक क्लास खत्म evs की पूरी आपकी। बताइए बेटा आंसर क्या बनेगा फटाफट से। दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या बनेगा भाई आपका, क्या बच्चे आंसर दे रहे हैं मुझे फोर्थ दे रहे हैं बच्चों डी। डी में क्या बिल्कुल गलत है, डी तो क्यों होगा भाई, ना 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 भाई, यहाँ पर क्या है, उत्तम बीजों का चयन करना चाहते हैं वो, जिससे क्या होता है जो भारी बीज होगा वो ऊपर आ जाएगा उठ करके। उत्तम फसल और उत्तम बीज के लिए अनिवार्य है, उत्तम बीजों की परंपरागत चयन विधि है ये, जो तौर पर क्या होता है जल में भिगोया जाता है, जैसे कि वो क्या कर सके, आपके अंकुरित हो सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनमें से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है, ये बताइए। कौन सा प्राथमिक स्तर पर उद्देश्य नहीं है? यह प्रश्न बहुत पूछा जाता है भाई आपसे, ध्यान रखिएगा। सी को एक मिनट इस पर इस पर देखते हैं जरा, क्वेश्चन मुझे गड़बड़ लग रहा है। या सी और इस डी में, ठीक है। देखो भाई ये वाला जो पॉइंट बच्चे जो डी बता रहे हैं इसको भी देख लेंगे हम एक बार, ठीक है। कुछ बच्चों का कंफ्यूजन है, बिल्कुल मैं देख लूंगा एक बार, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। इसको मैं देख के आपको कल बता दूंगा, टेंशन मत लो यार, हो सकता हूँ मैं गलत हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई भगवान नहीं है तो उसमें, ठीक है, ध्यान रखना। कोई भी नहीं, कोई किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत आए कभी आप लोगों को बेटा बता दो हमें सर यहाँ पे हमें कोई डाउट है, हम उसको दोबारा देखेंगे बताएंगे, ठीक है, क्योंकि हम भी पढ़ते रहते हैं, हो सकता है कभी भी, ध्यान रखना, भगवान नहीं हूँ, every one is not perfect, मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ, मुझसे भी गलतियां हो सकती हैं, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। इनमें से कौन सा प्राथमिक स्तर पर उद्देश्य नहीं है, ध्यान रखिएगा, बताइए मुझे फटाफट से राइट आंसर क्या बनेगा। तो दोस्तों बच्चों के जीवन और शिक्षण में मानसिक दबाव को कम करना नहीं है, नोट पूछा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। विषय की निरसता को दूर करना, या पक्षियों के लिए छात्रों को यथा को तैयार करना, या मनोवैज्ञानिक आधार पर ज्ञान पुनरुद्धार करना, ठीक है। तो यार देखो यहां पर केवल पर्यावरण का उद्देश्य ये नहीं है कि आप स्टूडेंट को किसी न किसी एग्जामिनेशन के लिए क्या कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं। ये उद्देश्य है आपका कि भाई पक्षियों के लिए बच्चों को आप जीवन और शिक्षण मानसिक उपाय दें, बिल्कुल सही है, ठीक है, पहला भी सही है आपका, ये भी सही है, ठीक है।
तो यहाँ पर बेटा आंसर नोट पूछा है, तो नोट के हिसाब से आप देखोगे आंसर क्या लगाएंगे हम लोग, यहाँ पर लगा देंगे option third is the right answer. तो ये रहा थर्ड आंसर, ये इसका एक्सप्लेनेशन है, आप पढ़ सकते हो पूरा। ठीक है मित्रों, क्लियर पॉइंट। तो 16 का थर्ड हो जाएगा आंसर, ये रहा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 17 आपका। अब यहाँ पर मोस्टली क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे थोड़े से घुमे हुए, लेकिन ध्यान रखना बेटा, फिर मैं कहना चाहूंगा evs की पेडागोजी बहुत ईजी आती है यार, ठीक है। और बेटा हम तो आपको बोलेबल दे रहे हैं यहाँ पर कि आप कोई भी सब्जेक्ट की पेडागोजी कर दोगे कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को, ऐसा बना देंगे आप लोगों को, ऐसा लेवल दे दिया जाएगा आप लोगों को बेटा कि कोई भी किसी भी सब्जेक्ट की पेडागोजी हो कर दोगे आप। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में बचत, ठीक है, खाता खोलने के पत्र का एक नमूना दिखाना क्या उद्देश्य हो सकता है, ये प्रश्न भी पूछा गया है ctet में आपका, ध्यान रखिएगा प्रीवियस ईयर पेपर में। तो भाई पहला ऑप्शन है कि बचत खाता खोलने के लिए प्रोत्साहित करना, ये उद्देश्य है, या फिर धन की बचत रोक करने के तरीके वो लाभ बताना, या फिर डाकघर की कार्यविधि से अवगत कराना एवं व्यवहारिकता से अंत्यक्रिया के अवसर देना, या दोस्तों विषय से संबंधित पूर्व ज्ञान की परख करना। थोड़े से क्वेश्चन आपको हार्ड मिलेंगे लेकिन पेडागोजी संबंधित है, इसलिए ध्यान रखिएगा, आराम से कुछ पढ़ना है, समझना है और आंसर देना है। तो भाई 17 का मेरे बच्चे फोर्थ आंसर दे रहे हैं कि सर विषय से संबंधित पूर्व ज्ञान की परख करना। क्वेश्चन क्या पूछा है, कौन सा उद्देश्य हो सकता है, तो यार डाकघर की कार्यविधि से अवगत कराना और व्यवहारिकता से अंत्यक्रिया का अवसर देना, ये आंसर आपका क्या बनेगा बेटा, आपका यहाँ पर राइट बनना चाहिए, ऑप्शन थर्ड। कितने जो थर्ड लगा रहे हैं, सी, किसी बच्चे ने आंसर यहाँ बी लगाया है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आंसर क्या बनेगा आपका, ऑप्शन थर्ड। यार भाई आप ही देखिए ना, जब आपको वहां पर अकाउंट ओपनिंग की बात हो रही है, वहां पे आपको अवसर दिया जाएगा, एक प्रॉपर पूरी व्यवहारिकता कराई जा रही है, तो क्या आंसर बनेगा बेटा आपका, देख सकते हो यहाँ पे थर्ड बनेगा। डाकघर की क्रियाविधि, बचत खाता खोलने के साथ ही डाकघर की टिकटों की बिक्री, मनी ऑर्डर, लेन देन, टेलीग्राफी सुविधा उपलब्ध कराना, ठीक है, बचत, ये सारे पॉइंट पर आपको क्या किया जाएगा, ग्राहकों को प्रोत्साहित किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं थर्ड की तरफ। अवसर आता है यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विभिन्न विषयों पर वाद विवाद कराने का क्या अभिप्राय है। क्लासरूम जब evs का होगा तो भाई आपकी डिबेट हो रही है बच्चों के साथ में, उसका उद्देश्य क्या है, क्या मतलब है सर उसको कराने का, तो छात्रों के मध्य उभरे विवादों का समाधान करना, या फिर छात्रों को अपनी राय रखने के लिए प्रोत्साहित करना, या फिर किसी विषय के बारे में जांच पड़ताल करना, या फिर उन्हें यह समझाना कि परस्पर बातचीत से भी समस्याओं का हल निकाला जा सकता है। बिल्कुल सही है यार आपका। कई बार हमारे इंडिया पाकिस्तान के बीच में लड़ाई हो जाती है, कई बार हम में आपस में लड़ाई हो जाती है, लेकिन लास्ट में एक ऑप्शन रखना चाहिए हमें कि हम बातों का सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं, हम बैठ करके या बातचीत के माध्यम से सुलझा सकते हैं। इसलिए क्या होती है सर, डिबेट करानी चाहिए क्लास के अंदर। तो क्या बन जाएगा बेटा, fourth is the right answer. क्या बात है, यहाँ पे सेकंड बना है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सेकंड नहीं बनेगा। वाद विवाद विधि से स्वतंत्रता पूर्वक विचार अभिव्यक्ति का मौका मिलता है, फलतः समस्या के उद्देश्य पक्ष विपक्ष खुलकर के बातचीत की जाती है और अनंत हम क्या कर सकते हैं, निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है कि सहपाठियों से बीच, सहकर्मियों के बीच क्या है, संभव है। ठीक है, ये भी हो सकता है वैसे यार आपका ऑप्शन जो बी है ये भी बन सकता है, यहाँ पर ध्यान रखना, ये भी ऑप्शन हो सकता है कि छात्र अपनी राय रखने के लिए प्रोत्साहित करना जाए। बिल्कुल सर, यहाँ पर बी ऑप्शन बेस्ट बेस्ट होगा यार, सही है, क्योंकि यार देखो होता क्या है, इससे बच्चा जो है ये थोड़ा सा ना लेवल बढ़ गया, यानी कि बच्चा अगर मान लो छोटा है तो वहां पर उसको प्रोत्साहित कैसे किया जाए, उसको बढ़ाया कैसे जाए, उस बेसिस पर यहाँ पर आंसर बेटा क्या बनेगा, सेकंड बन जाएगा। बिल्कुल सही है आपका, second is the right answer. जो बच्चे सेकंड लगा रहे थे बिल्कुल सही है भाई दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो यही होता है यार पेडागोजी क्वेश्चंस के अंदर कि अच्छे अच्छे लोग जो है घूम जाते हैं कि यार क्या इसका आंसर हो सकता है, लेकिन हमें क्या करना पड़ता है, बेस्ट आंसर सेलेक्ट करना पड़ता है। ठीक है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में लड़कियों द्वारा किए गए असाधारण कार्यों की कहानियों को सम्मिलित करने का उद्देश्य क्या है? यानी कि बहुत सारे कार्य ऐसे हैं जो लड़कियों ने कैसे किए हैं, असाधारण, इम्पॉसिबल, तो उनको हमने उनकी कहानियां जैसे बछेंद्री पाल, कल्लम मल्लेश्वरी, शून्यमणि, ऐसी कई सारी स्टोरीज को हमने क्या किया है, शामिल किया है। तो इसका उद्देश्य क्या है? तो भाई लड़कियों के प्रति हो रहे भेदभाव को मिटाने का प्रयास करना है, या फिर लड़कियों की शक्ति का वर्णन करना है, या फिर छात्राओं को प्रेरणा देना कि शिक्षा और दृढ़ निश्चय से सफलता प्राप्त होगी, या फिर लोगों को यह समझना कि लड़कियां किसी से कम नहीं होती हैं और उन्हें अगर अवसर दिया जाए तो वो भी आगे बढ़ सकती हैं। बिल्कुल सर, यहां पर मेरे अकॉर्डिंग ये बिल्कुल आंसर बनेगा फोर्थ आपका। यानी जब भी अवसर देने की बात आती है दोस्तों, ध्यान रखना वो पॉइंट हमेशा कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। ठीक है दोस्तों, तो नाइनटी क्या बन जाएगा भाई आपका, डी बन जाएगा। देख लेते हैं आंसर यहाँ पर क्या है, तो option D is the right answer. ठीक है मित्रों, आगे बढ़ते हैं। यहां पर ये रहा इसका पॉइंट। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को फूलों की खेती के भ्रमण के लिए लेकर जाते हैं। ठीक है, आप बच्चों को निम्न में से कौन सी गतिविधि की अनुमति नहीं देंगे? या आपको करना क्या है, फूलों के खेतों में आप ले गए बच्चों को भ्रमण कराने के लिए, अब वहां पर आप उनको कौन सी अनुमति नहीं देंगे, ये पूछा गया दोस्तों, बताइए फटाफट से। देखो भाई यहां पर मेरे साथ बारह सौ बच्चे कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन सर सारे बच्चे कमेंट करो दोस्तों फटाफट से। क्या बात है, बहुत बढ़िया।
तो भाई जितना आप कर सको उतने फूल को तोड़ना, ऐसा नहीं कहेगा कोई भी यार, ठीक है, कि आप कितने फूल तोड़ रहे हैं आप लोग। आवश्यकता से अधिक फूलों को तोड़ना, इसके लिए आप अनुमति नहीं दोगे यार, ये भी बात सही है कि भाई जितनी आवश्यकता है उतने ही फूल तोड़ लो बेटा, ठीक है। फूलों के विभिन्न भागों का अवलोकन करना, हाँ यार ये पॉइंट बिल्कुल सही है यहाँ पर कि भाई अगर आप किसी गार्डन में गए हो लेकिन सर अनुमति नहीं देंगे, ये वाला पॉइंट है, तो सर इसकी तो अनुमति मिलेगी आपको, है ना। दूसरा, विभिन्न पौधों की छायावृत्ति लेना, ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो भाई आवश्यकता से अधिक फूलों को तोड़ना, इसकी आप अनुमति नहीं दोगे बच्चों को, तो ऑप्शन सेकंड क्या बन जाएगा भाई आपका, राइट आंसर बन जाएगा। ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21। यदि छात्र किसी विषय का समालोचना, समालोचनात्मक चिंतन करता है तो इसकी अभिव्यक्ति होती है, यानी कि critically thinking. If the student think critically about a topic तो इट इज अ एक्सप्रेशन तो सेंसिटिवली टुवर्ड द डिसएडवांटेज, यानी कि वंचित लोगों के प्रति असंवेदनशीलता से, या फिर तर्क के आधार पर वस्तुओं से संबंध जोड़ना, या फिर जिज्ञासा व्यक्त करते हुए प्रश्न करना, या फिर सृजनात्मक लेखन द्वारा। बताइए दोस्तों क्या आंसर बनेगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। यदि छात्र किसी विषय का क्या कर रहा है, क्रिएटिविटी थिंकिंग कर रहा है, तो उसकी अभिव्यक्ति कैसी होगी दोस्तों, हमेशा कैसी होगी, जिज्ञासा व्यक्त करने के लिए वो क्या करेगा, अपने प्रश्न पूछेगा। हमेशा जब बच्चा कहता है भाई ये बड़ा क्रिएटिव बंदा है यार, बहुत प्रश्न पूछता है, बहुत क्वेश्चन करता है, तो वहां पर आंसर क्या बनेगा दोस्तों आप लोगों के लिए, ये बन जाएगा आपका third is the right answer. ठीक है दोस्तों, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड इज द, ये रहा आपका ऑप्शन, यहाँ पे आंसर बन गया। तो देखो यहाँ पे आ गया है कि जो भी बच्चा ऐसा होता है जो क्रिएटिव चिंतन करता है वो जिज्ञासा पूर्वक क्या करेगा, प्रश्न करेगा, और प्रश्न बहुपक्षीय या फिर तार्किक होते हैं जिनका तत्काल उत्तर व समाधान करना एक चिंतनपूर्ण प्रक्रिया में आता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 22 ये रहा आपके लिए। अगला सवाल आपके लिए आता है पेडागोजी का, तो भाई आंसर क्या बनेगा आपका, यहाँ पर देखते हैं। पर्यावरण की कक्षा में सरल प्रयोग एवं निर्देशन किए जा सकते हैं, क्योंकि सरल प्रयोग और निर्देशन किए जा सकते हैं जिससे कि प्रयोग छात्रों की जिज्ञासा को बढ़ाकर उन्हें कुछ करने को प्रेरित करते हैं, या ये सही है, या छात्रों को व्यस्त रखने का सर्वोत्तम तरीका है, या फिर कक्षा में अनुशासन सुरक्षित करने के लिए, या फिर पाठ की पुनरावृत्ति के उद्देश्य से। बताइए दोस्तों ये आंसर क्या बनेगा यहाँ पर। भाई 2000 बच्चे कमेंट कर रहे हैं मेरे साथ यहाँ पर जो आंसर दे रहे हैं, और बाकी के बच्चे शांत होकर देख रहे हैं दोस्तों। यार सारे बच्चे कमेंट करो दोस्तों, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, पूरे 30 क्वेश्चन आपके करा दूंगा यहाँ पे, ध्यान रखिएगा।
तो भाई यहाँ पर नीतू का आंसर आ गया सर सेकंड का ए होगा, अंजलि भी आंसर ए दे रही है कि सर प्रयोग छात्रों की जिज्ञासा को बढ़ा करके उन्हें कुछ प्रेरित करने का मौका देते हैं। बिल्कुल ऑप्शन आप क्या बात है, बिल्कुल सही होगा आपका option A is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड। दत्तक कार्य देते समय यदि शिक्षक को लगे कि दिया गया दत्तक कार्य कठिन है तो ऐसी स्थिति में शिक्षक को क्या करना चाहिए? भाई आपने होमवर्क दे दिया, आप।